नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर सुहास एन M.D. PhD आईरोधा दॉक्टर आज मैं अपने सभी दर्शकों को अलसरेटिव कोलाइटिक्स मतलब UC का अईरुवेदिक एस्पेक्ट इसके बारे में जानकर देने जा रहा हूँ बेसिकली अलसरेटिव कोलाइटिस एक इन्फलावेटरी बॉइल कंडिशन है IBD के दो पार्ट्स में डिविजन होते हैं एक है क्रॉंस दिजीज, दूसरा है अलसरेटिव कोलाइटिस जिस भी पेशन्ट को बार-बार मोशन आता है वो भी लूज मोशन आता है, डायरियाटिक स्टूल आता है उसके साथ फ्रेश बलड पास होता है सम्टाइम्स म्यूकस पास होता है उस व्यक्ति को abdomen pain रहता है और उस व्यक्ति के abdomen region में burning sensation रहती है और उसका sudden weight loss होता है यह कुछ major symptoms है ulcerative colitis के साथ ही साथ उस व्यक्ति का loss of appetite मतलब भूक ना लगना, पेट भारी लगना, पेट में ग्यास बनना वारमवार वो ग्यास उपर की तरफ आना इस प्रकार के symptoms भी patient लेके आता है जब भी किसी भी व्यक्ति को colon में ulceration form होता है तो वो majorly colonoscopy या फिर sigmoidoscopy इन दो major investigations के साथ हमें पता चल जाता है और जब ये patient हमारे पास ulcerative colitis diagnose पद्धती से लेके आता है तब हम उसको आईरवेदिक पद्धती से जज करते हैं आईरवेद में ग्रहनी नामक व्याधी बताया है इस ग्रहनी के चार मुख्य प्रकार है जैसे कि वातज ग्रहनी, पितज ग्रहनी, कफज ग्रहनी और सन्नी पातज ग्रहनी इसमें से जो दोशों के अनुसार पितज ग्रहनी वाला व्यक्ति है वो पित्तज ग्रहनी वाला व्यक्ति लंबे समय तक अपत्य विहार का सेवन करता है तो उसमें रखता अतिसार उत्पन होता है जैसी कि मैंने पहले ही बताया अल्सरेटिव कोलाइटिस के पेशन में लूस टूल के साथ-साथ फ्रेश ब्लड भी आता है रखता अतिसार वाला व्यक्ति भी इसी प्रकार का होता है रखता अतिसार में भी उस व्यक्ति को मोशन के साथ अतिसार के साथ रखता का बाहर निर्मूलन होता रहता है इस प्रकार का रखता अतिसार का व्यक्ति हम अल्सरेटिव कोलाइटिस के समान मान सकता है देखिए आईरिवे दोष दुष्य की समुर्चना से जाना जाता है तो ulcerative colitis में भी मुख्य दोष ये पित्त दोष माना गया है और दुष्य में प्रधान दुष्य ये रक्त माना गया है जब भी इन दोनों की दुष्टी अधिक मातरा में होती है या फिर ये दुष्ट हुए हुए दोष और दुष्य एकतरित होते है तो ulcerative colitis मतलब रखता आतिसार जैसा भायंकर व्यादी उत्पन न करते है इस प्रकार का ulcerative colitis जैसा व्यादी अनेक सारे कारणों के वज़े से उत्पन होता है जैसे कि इंडिया में ये day by day increase हो रहा है इसका prevalence बहुत बढ़ रहा है और खास करके northern इंडिया में because of unhealthy lifestyle and bad dietary habits के होज़े से उसी के साथ लोगों में बढ़ते जाने वाला anxiety, stress, depression या आपकी body की immune system को बहुत जादा defect कर रही है इसके कारण भी ulcerative colitis जैसा व्यादी उत्पन होता है आयरुवेद इसी प्रकार से देखता है आयरुवेद में मुख्य तहा अगनी मतलब आपका digestive fire इसके उपर जो कुछ भी आप कारण सेवन करते हो मतलब causes रहते या फिर reasons है उसके कारण आपका अगनी का संदुक्षन हो जाता है अगनी खराब होना शुरू हो जाता है और उसके कारण ulcerative colitis जैसी बीमारी उत्पन हो जाती है उसमें basically जैसे बताया है बहुत सारे आयरुवेदि क्लासिकल टेस्ट में अभोजनात मतलब अनका बिल्कुल भी सेवन ना करना अती भोजनात बहुत जादा पेट भर के अनका सेवन करना अजिर्न मतलब in-digestion या फिर असातमे भोजन अन्होलसम डायट का सेवन करना जेसे की फीश और दूद का एकत्रिक सेवन करना, इस प्रकार का आहार का सेवन करना, वारमवार वेगावरोद करना, मतलब अपने अर्जे सप्रेस करना, इस प्रकार की सारी कौजेस अलसरेटिव कोलाइटिस जैसा व्यादि हुथपन न करती है आचारियों ने बड़ा स्पष्ट तरीके से बताया गया है कि किसी भी व्यक्ति को अगर पितज ग्रहनी की दुष्टी होती है और उस पितज ग्रहनी में अगर आपका अगनी अधिक जादा खराब हुआ है उस आवस्था में कोई भी व्यक्ति अपथ्यकर आहर का सेवन करता है मतलब किसी भी प्रकार से वह उष्ण तिक्ष्ण मतलब बहुत जादा स्पाइसी फूड हॉड फूड इस प्रकार का बार बार सेवन करना शुरू करता है उस व्यक्ति में आपका रखतातिसार उत्पन्न होना मतलब अलसरेटिव कोलाइटिस उत्पन्न होने के चांसे साथ बार बार निकलना यह सबसे मुख्य लक्षन हमें उत्पन्न मिलता है और हमें पता भी चलता है कि इसी के साथ आयर्वेद में कि हमें रूट कॉज का या फिरूट पता चल जाता है कि अगनी मतलब आपका डाइजेस्टिव पावर यह अलसरेटिव कोलाइटिस का रू अंचकर्मा पद्धती के तहट किस प्रकार से लाइन आउट ट्रीटमेंट होती है और आयर्वेद में अलसरेटिव कोलाइटिस का कैसे समूर नाश किया जाता है इसके बारे में जानकरी देने जा रहा हूँ तो आप सभी लोग मेरे साथ इसी तरीके से जुड़े रही है और मेरे अगली वीडियो में जानिये आयर्वेदिक चिकिसा पद्धती फॉर अलसरेटिव कोलाइटिस धन्यवाद